आपका हमारी खाफ पेशकर्ष में और आपके साथ मैं हूँ रश्करवारी दंतिवार्णा विठान सवाफ फीट पर 23 सितंबर कोहुने जा रहे हैं चुराव का आज चुरावी शोर गुलाच को थम दया कॉंगर्स अभी शोपी दोनों की दल चुनाज चीतने में पूरा जोर लगा रही है और चुराव पिचार के आखरी दिन दोनों पार्टियां पूरा जोर लगा चुकी है बात करते हैं दंतिवार्णा केसी चुरावी दंगल की है तो 23 सितंबर को होने वाले दंतिवार्णा में उच्चुनाव प्रचार आज शाम को थम गया अब प्रचाशी डो टू डो जन संपर्ट कर सकेंगे दंतिवारा सीट के लिए बीज़ेपी और कॉंगर्स ने प्रचार अभ्यान में अपनी पूरी ताकर छोगती है तो एच्चुनाव के लिए पूरी दिवस्था कर ली गई है सुरक्षा के तमाम अकुल इंतिजामात किये जा चुके हैं और शांती पून तरीके से चुनाव यहां पे संपर्ट होंगे दंतेवारे में चुनाव प्रचार का शोरगुल ठम गया है और अब सिर्फ दोर टूर प्रचार चल रहा है सभी दलू के स्टाव प्रचार के विधान सफर छोड़ कर बाहर जाने लगे हैं बाट इसके साथ ही अपनी-अपनी जीत के दावा करते हुए दंतेवारा से विधा ले रहे हैं पूर्ब कैबिनेट मंची महीश गाग्रा ने भाज़पास की जीत का दावा किया है तो महीश गागरा से खाग पाख्शीत की सहियोगी पंकत सिंप दोरिया परला करेशा है और प्रेशा दस्ति करेशा है और करने जिकर नहीं हो का रजन्द प्रटिक पेश्या मामले और लोगों मैं सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें के लिए उप्चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया चौहटी चुकूच में 21 अक्ट्यूबर को मतरान होगा तो वहीं इसके नतीजे 24 अक्ट्यूबर को चारी किये जाएंगे चौह आपकी तारीखों के ऐलान होने के बाद मुक्स निर्वाचन पदादिकारी सुपर साहूने निर्वाचन आयों के तैयारियों के बारे में भी जानकारी दी तो चलिए इस वक्त हमारे साथ एच्ट्यूबर की राजिधानी राइपो से हमारे च्ट्यूबर संपाद एक मरोशुन बगेल भी हमारे साथ लाइफ जोड़ गये हैं जनके साथ चर्चा करिंगा चर्चा की शुवात मैंनो जी जिस तरह से चुनाओ को लेकर तमाम तैयारियां की जा रही हैं और जिस तरह से दोनों ही पार्चियां दावे कर रही हैं कि जीत की दावेदारी दोनों ही ठोक रही हैं क्या लगता है क्या कहता है दंतेवारा कमूर देखे रस्कियदी पिछले जो चुनाओं होते रहे हैं और उनमें जिस तरह का ट्रेंड रहा है उसको देखते हुए दोनों ही पार्टियों के दावय में बजबूती दिखाई दे रही है और यही वज़ा है कि दंतेवारा में काटे का संगर्श माना जा रहा है जिस तरह से वहाँ पर भीमा मंडावी जो पिछले जो चुना हुआ था आम चुना हुआ था उसमें भाजपा से भीमा मंडावी जीत कराये थे जबकि पूरे प्रदेश में सत्ता विरोधी लहर थी उसके बाद भी भाजपा के भीमा मंडावी वहां से जीत कराये थे और जो है वोट मिलते हैं ये जादा तर मामलों में हुआ है कि इस तरह के प्रत्यासी जो भी होते हैं इसलिए साहनुभूती वोट पाने के लिए उस परिवार कहीं किसी सदस्य को उम्मीद्वार बनाया जाता है तो भाजपा ने भी वही किया है जो भीमा मंडावी है उनकी पत् नावे कर रही है वहीं दूसरी और ये भी देखा गया है कि सत्ता पक्स जो होता है उप्चुनाओं में उसको लाब मिलता है हमेशा से ये ट्रेंड रहा है और सभी को ये लगता है कि चूंकि अभी सरकार जो है कांग्रेस की है और इसलिए हम यदि उसी पार्टी का विधा चूनेंगे तो उनकी बातें सरकार में ज्यादा सुनी जाएगी और इस्थानी जो सवस्थाय हैं उनका असानी से निदान हो सकेगा तो ये एक बड़ा वज़ा है जिसके कारण कांग्रेस को लगता है कि उसके जो प्रत्यासी हैं जो पिछले चुनाओं में हार गई थी दे करीब 6 साल पहले ये घटना हुई थी 6 साड़े 6 साल पहले तो उसका फाइदा पहले तो मिला था पिछले बार वो विधाय करही थी लेकिन जब दूसरी बार चुनाओं हुआ तो वो हार गई थी तो ये तमाम बाते हैं जिसके आधार पर दोनों पक्ष जो है वो बहत आसान है और दोनों ही पक्ष जीत के दावे कर रहे हैं निश्चित तोर पर कांटे का मुकाबला है आज तीन बज़े के बाद चुनाओं पर चार थम गया है और दोनों ही पार्टी के जो उम्मीदवार है वो अब घर गर जाकर व्यक्तिकात संपर कर रहे हैं और लोगों से अपन अपने पक्ष में समर्थन मांग रहे हैं अब जो है 23 तारिक को मद्दान होना है चुकि दंतेवारा जो है वो गोर नक्सल प्रभावी छेतर है यही वज़े है कि चुनाओं आयोग ने जो मद्दान का समय ते किया है वो सूबर 7 बज़े से लेकर 2 पर 3 बज़े तक मद्दा चुनाओं आयोग की तैयारियों की बात करें काफी दे रहे हैं इसी बीश मंतुराम पवार की प्रेस कॉंपेंस भी होती है तवाम आरोग वो भाती जोनता पार्टी पर और शीष नेच्वित पर भी लगाते हैं और से दमन की एक दमन का भी आरोग लगाते हैं पिस सम्मान कहते हैं कि कॉंग्रिस पार्टी ने सम्मान दिया लेकिन जो भाजपा ने किया है उसको बरदाश्ट नहीं किया जगर इन तमान चीजों का असल क्या दंते वारा उप्चुनाओं में देखने को मिलेगा क्या वोटर इंफ्लूएंस होगा आ देखिए सम्माना बिल्कुल इस पारे में जाहिद की जा रही खास दो मामले जैसे कि एक मंतुराम वाले मामले का आपने जिकर किया कि अन्तगर में जिस तरह से उन्हों ने चुनाओं के ठीक पहले अपना नाम वापस ले लिया था कांगरिसी प्रत्यासी के रूप में और उस समय कई तरह की चर्चाएं चल रही थी कि इसमें जम कर पैसे का लेन दिन हुआ है साथ करोड रूपे में मंतुराम को खरीदा गया इस तरह की बाते थी और हलाकि उस समय तक मंतुराम बिल्कुल लड़े थे कि किसी तरह की कोई सौधे बाजी नहीं हुई है और जो ह जो है यारोप लगा दिया कि अजीज जोगी ने मीडियेटर की भूमी का निभाई थी और डाक्टर रमन सिंग ने उनको खरीदा था और इसमें तमाम लोग सामिल थे तो इस बयान के बाद ये माना जा रहा था कि इसका फाइदा जो है वो कांग्रेस को मिलेगा और इस मामला जो है नान मामले को लेकर भी काफी राजनितिक गहमा गहमी दोनों पार्टियां इसको अपने अपने फेवर में फायता उठाने के खोशिश करती रही है नान मामले को लेकर सुरू से सरकार जो है कांग्रेस सरकार जब से आई है वो नान मामले की जाज के लिए लगा कालीन सीम थे राक्टर रमन सिंग वहां से जो है पूरे घुटाले का स्क्रिप्ट जो है वहां रचा गया था और ये पूरी जानकारी उन्होंने अपने सपर पत्र में दी थी और इस पे भी कांग्रेस कैसा मानना है कि ये जो दोनों मामले हैं जिसमें जो पहले भाजपा का से वो लोग कांग्रेस भाजपा के खिलाब बयान बाजी कर रहे हैं और इसका कहीं ने कहीं फैदा भाजपा को मिलेगा तो ये तमाम बाते हैं जिसके आधार पर जो है कांग्रेस को उमीद इस बात की है कि इन दोनों घटनाओं से चाहे अंतगर ठेपकांट हो चाहे नान गोटाला माम लहो इन दोनों में भाजपा जो है वो नकरात्मक भूमिका में आम जनता के सामने आई है और इसका लाब जो है कांग्रेस को मिलेगा जी बहुत शुक्ति अबरो जी चर्चा विश्वामिज मुरित लूरितनी बहत्पूल जानकारी साचा करने के लिए